हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कि भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में, यानी कि जब से आज़ादी मिली है तब से अब तक कितने लोगों ने राष्ट्रपति के पद पर सुशोभित किए हैं। तो चलिए देखते हैं कि भारत के उपराष्ट्रपतियों के नाम उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक। इसमें कुछ पॉइंट देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति का भारतीय संविधान में बड़ा महत्व दिया गया है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा किया जाता है। उपराष्ट्रपति बनने के लिए उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, जिसकी अवधि 35 वर्ष पूरी होनी चाहिए और राज्य का, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए क्वालिफाई होना चाहिए। ये तो रहा कुछ विशेष उपराष्ट्रपति से संबंधित। अब आगे देखते हैं भारत के उपराष्ट्रपति की सूची क्या-क्या है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक भारत के कितने उपराष्ट्रपति बने हैं, जिसमें पहला है श्री डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इनकी जो अवधि थी दस वर्ष की थी। कब से कब तक अवधि थी? तेरह मई उन्नीस सौ बावन से लेकर बारह मई उन्नीस सौ बासठ तक इनकी अवधि थी। इसके बाद आगे देखते हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन, यानी जाकिर हुसैन, इनकी जो अवधि थी पाँच वर्ष की थी। कब से कब तक थी? बारह मई उन्नीस सौ बासठ से लेकर बारह मई उन्नीस सौ सड़सठ तक थी। इसके बाद आगे देखते हैं वराहगिरी वेंकट रमन, इनकी जो अवधि थी दो वर्ष की अवधि थी। इन समय काल क्या है? तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक इनकी अवधि रही है। इसके बाद अगले राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति हैं गोपाल स्वरूप पाठक। उसकी अवधि कितने वर्ष थी तक थी? पाँच वर्ष की अवधि थी। कब से कब तक? इकतीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से तीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर तक थी। इसके बाद अगले उपराष्ट्रपति थे वासप्पा दनप्पा जत्ती थे, जो कि इनका कार्यकाल कितने दिनों तक रहा है? पाँच वर्ष तक रहा है। और अवधि कब से कब तक थी? इकतीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर तीस अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी तक रही है। आगे अगले जो उपराष्ट्रपति थे मोहम्मद हिदायतुल्ला थे, जो कि इनकी अवधि थी पाँच वर्ष की। कब से कब तक? इकतीस अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर तीस अगस्त उन्नीस सौ चौरासी तक रही है।
इसके बाद अगले उपराष्ट्रपति रहे हैं रामास्वामी वेंकटरमन, जो कि इनका कार्यकाल रहा है तीन वर्ष का, जो कि अवधि रही है 31 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी से लेकर 24 जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक रही है। इसके बाद अगले उपराष्ट्रपति थे शंकर शंकर दयाल शर्मा, जो कि इनकी अवधि थी पाँच वर्ष। कब से कब तक? तीन सितंबर उन्नीस सौ सतासी से लेकर 24 जुलाई उन्नीस सौ बानवे बानवे तक रहा है। अगले जो राष्ट्रपति थे कोचेरी रामण नारायण, जो कि इनकी अवधि थी पाँच वर्ष की। कब से कब तक? 21 अगस्त उन्नीस सौ बानवे से लेकर 24 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे तक रही। इसके बाद अगले उपराष्ट्रपति रहे कृष्णकांत। इनकी जो अवधि थी पाँच वर्ष की अवधि थी। कब से कब तक? 21 अगस्त उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 27 जुलाई 2002 तक रही है। अगले उपराष्ट्रपति थे भैरव सिंह शेखावत, जो कि इनकी अवधि थी, इन्हीं कार्यकाल था पाँच वर्ष का कार्यकाल था। अवधि कब से कब तक थी? 19 अगस्त 1900 19 अगस्त 2002 से लेकर 21 जुलाई 2007 तक रहा है। अगले जो उपराष्ट्रपति थे मोहम्मद हामिद अंसारी, जो कि ये 10 वर्ष तक उपराष्ट्रपति के पद पर रहे। इनकी जो अवधि है 11 अगस्त 2007 से लेकर 11 अगस्त 2017 तक ये उपराष्ट्रपति पद के पर रहे। उसके बाद अगले राष्ट्रपति रहे वेंकैया नायडू, जो कि इनकी अवधि रही पाँच वर्ष। कब से कब तक? 11 अगस्त 2017 से लेकर 10 अगस्त 2022 तक रहा। उसके बाद अगले राष्ट्रपति रहे जगदीप धनखड़, जो कि प्रेजेंट टाइम में ये कार्यरत है और इनकी अवधि कब से है? 10 अगस्त 2022 से ये कार्यरत है। तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर, यानी आज़ादी से लेकर अब तक जितने राष्ट्रपति रहे हैं उनका डिटेल्स रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.